गुड़ ओर्निंग टू आल सब्सक्राइबर एंड विवर वॕ ए सभी का सवागत है एक्षट एक्जू अनि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और वेल-ाइकन में जाकर वेल-ाइकन प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो आपको समय से मिल सके और सुबह के आठ बच चुके हैं और यहां पर आप देख रहे होंगे कि काफी सारे बर्ड्स जो हैं वो उपर बैट करके और सॉफ्ट पूर्ड का इंतजार कर रहे हैं कि आप कुछ सॉफ्ट पूर्ड मिलेगा खाने के लिए और यह और इनने खाना भी स्टार्ट कर दिया देखिये हैं बहुत ही हेल्दी और कलरफुल वर्ड्स हैं और काफी सारे वर्ड्स जब एक साथ होते हैं तो कुछ अलगी न जा रहा होता है खेर चलिए आज आज आते हैं आपके टॉपिक में आज की जो वीडियो च्छे मिनिट की ईंट्र-ड्स भी चेश खेर नहीं हैं और यूज आज हम यह बात करेंगे कि हमारे यहां इंडिया में कुछ पैरति हैं या कुछ पैर्ष्ट हैं या कुछ बहर्ड्ट्स हैं जो कि बैन में और उनको पालना जो है कानून अपराद है लेकिन फिर भी कहीं कहीं ऐसा देखने में आता है कि फिर भी लोगों ने उनको पिंचरे में रखा हुआ है क्याद करके रखा हुआ तो पहली तो एक नैतिक जम्मेदारी हमारी ये बनती है कि अगर कोई पक्षी हमारे यहां बयन है और हम उसको नहीं रख सकते हैं तो सीधी सी बात है कि नहीं रखना चाहिए क्योंकि उसका एक रीजन है देखिए 1972 में वाइड लाइफ एक्ट के तहत जो रूल इंडियन गवर्मेंट में ने बनाया था कि जिसमें की कुछ पक्षियों को वेन किया गया था कि हम उन्हें ना रखें रीजन ये था कि उनकी जो संख्या है वो कारे में बात करें कि वो चार तोते कौन से हैं जिनको पालने में हमें बहुत बड़ी परिसानी का सामना कर सकता है हो सकता है कि हम उसको हलके में ले रहे हो लेकिन उसको हलके में विलकुल भी न लें क्योंकि अगर आप उस एक्ट के तहत आपकी उपर अगर कारवाही की जा फुर्वाना भी लगता है और जेल भी हो सकती है तो आज हम इस्पेशली बात करेंगे कि ये चार प्रकार के तोते कौन से हैं जिनकों की पालने में हमें प्रॉब्लम हो सकती है तो उनको बिलकुल भी न पालें क्योंकि ये एक हमारी model duty भी बनती है कि अगर हमारे देश में कोई प्रजाती जो है वो सनरक्षित की गई है या वो बिलुप्त होने की कगार में है तो हमें उसको बढ़ाने में सहयोग देना चाहिए ना कि हम उसको पिंजरे में कैद कर दें ताकि वो पूरी life एक छोटे से पिंजरे में रहे ना तो वो अपना कभी पेर बना पाए और ना ही कभी वो एग ले कर पाए ना वो बच्चे दे पाए क्योंकि लोग यही करते हैं कि ये जो पैरट्स होते हैं ना वो पैरट्स होता है लेकिन अगर दोके से भी आप बाइड लाइट एक्ट के तहत अगर आपकी उपर कारवाई हो गई तो ये जितना भी आपको अच्छा लगा है ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा मैं हसके जरूर आपसे बात कर रहा हूं लेकिन मामला बहुत सीरियस है तो ध्यान से सुनिए क्या होता है कि अगर हमारी एक मॉडल ड्यूटी बनती है कि हम जो है इस तरीके की प्रजातियों को संरक्षित करने में हेल्प करें और अगर हेल्प नहीं कर सकते हैं तो कम से कम हम उनको पिंजरे में कैद ना करें क्योंकि आने वाले टाइम में अगर वो नहीं रह जाएंगे तो फिर हम कौन सा तोता पाल लेंगे और फिर क्यों पालेंगे बस यह डिसकस करेंगे तो देखिए यह बर्ड्स जो हैं इन लीगल है वाइड लाइफ हैक नाइटी सेवंटी टू के तहत और इन में आपको तीन साल के लिए जेल तीन हजार से पाँच हजार तक का जुरवाना या दोनों करना पड़ सकता है तो सावधान हो जाएए यह बर्ड्स कभी न रखें इन में सबसे पहला बर्ड्स जो है जो ज़्यादा तर प्रचलन में होता है वो इंडियन रिंगनेक है इसके नेक में एक घेरा होता है आपको सामने दिख रहा होगा और इसको सभी लोग जानते हैं इसके बारे में ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है इंडियन रिंगनेक है यह टोटल बैन है तो ढोके से भी इस birds को बिलकुल भी ना पाले है reason ये है कि हम इनको पिंजरे में अगर कैद कर देते हैं तो ये breed नहीं कर पाते हैं और इनकी बहुत ही संख्या कम हो रही है दूसरा है Indian non ringneck बिलकुल ringneck के जैसा ही होता है बस ये है कि इसके neck में ring नहीं होता है और ये उससे थोड़ा सा छोटा होता है ये भी talkative होता है ये भी बात करता है और इसी चक्कर में लोग इसको पिंजरे में रखते हैं जो कि बहुत गलत है और आप कभी भी परिसानी में आ सकते हैं अगर आप ये birds पालते हैं तीसरा है Alexandrian parrot इसी को हम पहाडी तोता बोलते हैं ये ring neck या non ring neck जो दो पैरट अभी मैंने दिखाए उससे size में काफी बड़ा होता है और उनसे ज़्यादा talkative होता है ज़्यादा अच्छे से बात कर सकता है इसका pronoun season बहुत अच्छा है तो ये फोर्थ थर्ड नंबर का जो पैरट मैंने आपको बाता है लाइकजंटर पैरट पहाडी तोता ये भी हमारे यहाँ बैन है इसको बिल्कुल न पाले और एक ये आपको सामने देख रहा होगा इसको बोलते हैं पलम हैड़ेट पैराकीट और इसी को हमारे यहाँ इंडिया में टूिया भी बोलते हैं और इसको भी अगर आप अपने घर में रखते हैं तो आपको तीन साल की जेल या की तीन हजार से पाँच हजार तक का जुरवाना हो सकता है ओके थैंक्यू नेक्स्ट वीडियो में फिर कभी मिलते हैं